Hello friends, welcome to my YouTube channel. अब पिछले बॉर्डर की तरह आज मैं आप लोगों के लिए फिर से लेके आई हूँ बहुत ही खूबसूरत साड़ी बॉर्डर डिज़ाइन, जो मैं छः इंची में आपको बना के दिखाने वाली हूँ। देखिए, इसे नापने से छः इंची होते हैं। इसी तरह मैं नीचे नीचे का ढाई इंची का बॉर्डर है और पूरा मिला के ये छः इंची का बॉर्डर हो जाता है। तो इस तरह से मैंने एक स्केल लिया है। स्केल की मदद से मैं नीचे का लाइन खींच रही हूँ। देखिए, इस तरह से खींच लेना है और फिर मैं पहले ढाई इंची का लाइन खींचूंगी, उसके बाद छः इंची पे निशान लगा लूँगी। एक निशान लगाने से आपको बनाना आसान हो जाएगा। अब एक स्केल की सहायता से ऐसे करके आप इसको पतले और मोटे बॉर्डर का निशान लगा लेना है स्केल और पेंसिल की मदद से। देखिए, ये लगाना बहुत ज़रूरी होता है। जब आप नीप चलाओगे ना तो ये तिरछे नहीं जाएंगे या इधर उधर नहीं भागेंगे, इसलिए पेंसिल करना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए, मैं पेंसिल कर चुकी हूँ। अब इस पर मैं कलर चढ़ा के दिखा रही हूँ। देखिए, इस तरह से कलर चढ़ाते वक्त जल्दी जल्दी नहीं करें। मैं बार बार हर वीडियो में बोलती हूँ कि कलर चढ़ाते वक्त जल्दबाजी ना करें। जल्दबाजी करने से लाइन ख़राब हो जाएंगे या डबल लाइन चिप एक दूसरे में चिपक जाएंगे। देखिए, मैंने पतले बॉर्डर भी खींच ली हूँ और मोटे वाले भी खींच के दिखा रही हूँ आपको। देखिए, तीनों बॉर्डर इस तरह से है। मैं आप पतले वाले में डिज़ाइन कर रही हूँ बॉर्डर का। ऐसे आपको जो पसंद है वो बॉर्डर का डिज़ाइन डाल सकते हैं। मैं यहाँ दुपट्टी डाल रही हूँ। देखिए, मेरा दोनों बॉर्डर भर के तैयार है। अब मैं आप बीच में, जैसे कि आप ऊपर देख रहे हैं, बीच का मोटा वाला बॉर्डर पहले पेंसिल कर रही हूँ, फिर मैं इस पर कलर चढ़ा रही चढ़ाऊँगी। इस तरह से पेंसिल करना ज़रूरी होता है। पेंसिल करने से ये होगा कि आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि बॉर्डर कितना तक खींचना है या कैसा डिज़ाइन करना है। डायरेक्ट चढ़ाने से होता है क्या है कि वो आड़ा तिरछा खींच खींच जाएगा। तो पहले पेंसिल कर ले थोड़ा हल्का, उसके बाद ही कलर चढ़ाएं। देखिए, मैं इसमें इस तरह से कलर चढ़ा के डिज़ाइन बना रही हूँ।
देखिए पेंसिल चढ़ा हुआ रहता है तो पेंसिल अगर आपका हल्का तिरछा भी होता है तो कलर चढ़ाते वक्त उसको ठीक किया जा सकता है। इसीलिए पेंसिल करना पहले ज़रूरी होता है। अब मैं इसमें इस तरह से डिज़ाइन बना रही हूँ अलग अलग करके। देखिए देखिए सारे में बन के तैयार हो गया। अब इसके ऊपर मैं मोड़ का डिज़ाइन करूँगी इस तरह से। देखिए आप देख सकते हो, पहले ही मैंने पेंसिल करके इसका शेप तैयार कर ली थी। अब इसके अंदर इसको डाल के बस पेंसिल करना है। इस तरह से करने से क्या होगा कि आपका छोटा बड़ा नहीं होगा, सब एक जैसे होगा। तो हल्का पेंसिल करना ज़रूरी होता है। आपको जो पसंद है वैसा डिज़ाइन बनाइए पेपर पे, फिर उसको ऐसे पेंसिल से नीचे रख के आप उसको पेंसिल करके फिर उस पर कलर चढ़ाइए। ऐसा करने से आपको कलर चढ़ाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप आसानी से कलर चढ़ा पाओगे, क्योंकि ये कलर जो है ना एक बार जो चढ़ जाता है तो वो हटता नहीं है। इसीलिए पहले पेंसिल कर ले, उसके बाद ही आप उस पर नीब से कलर चढ़ाएँ। डायरेक्ट चढ़ाने से क्या होगा कि आपका एक जैसा नहीं बनेगा तो आप उसको मिटा नहीं पाओगे और वो अच्छा भी नहीं दिखेगा। इसीलिए पहले थोड़ा बहुत पेंसिल कर ले, फिर उस पर जो लाइन ड्रॉ करें। देखिए इस तरह से ये कितने आसानी से बन रहे हैं। आप मोड़ का बॉर्डर डाल रहे हो, मछली का, या कुछ भी कोई भी डिज़ाइन डाल रहे हो, उससे पहले आप उसका शेप बनाना बहुत ज़रूरी होता है। आप उसका शेप बना ले पहले पेपर पे और उससे आप पहले पेंसिल करें, उसके बाद ही उस पर कलर चढ़ाएँ तो ज़्यादा बेहतर होगा। डायरेक्ट नीब से चढ़ाने से क्या होगा कि आपका एक बार बन जाएगा गलत तो फिर उसको आप मिटा नहीं पाओगे। इसीलिए पेंसिल कर ले। पेंसिल में थोड़ा बहुत गलत भी हो जाता है तो नीब से कलर चढ़ाते वक्त उसको सही किया जा सकता है। देखिए मेरा मोड़ बन के तैयार है। मैं अब इसमें फूल पत्ती डाल रही हूँ इस तरह से। आपको जो फूल पसंद है उसमें डाल सकते हो। मैंने यहाँ इस तरह का फूल डाला है जो अच्छे लग रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। आप ये भी डाल सकते हो, आपको पसंद है तो। अगर मेरा डिज़ाइन आपको अच्छा लग रहा हो या आपके मन में कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा। और कोई और डिज़ाइन आप देखना चाहते हो तो वो भी मुझे कमेंट करके बताना कि कैसा मैं बना के आपको दिखाऊं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई नया डिज़ाइन शेयर करूँ तो आप तक पहुँच पाए।
देखिए मैंने यहाँ पूरा बना के तैयार की हूँ, पहले से ही बॉर्डर बना के रखी हुई हूँ। देखिए पूरा इसी तरह से देखिए। आप ये बनाइए और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा।